हाय दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं जीपर्स क्रीपर्स, जो कि एक अमेरिकन हॉरर मूवी है। फिल्म की शुरुआत के सीन में जेनर उसके भाई डेरी को दिखाया जाता है, जो एक कार में आज कॉलेज से अपने घर के लिए जा रहे थे, लेकिन रास्ते पर दूर-दूर तक कोई भी नजर नहीं आ रहा था। तभी अचानक से उनके पीछे एक पुरानी ट्रक आ जाती है, जिसे देखते ही दोनों काफी डर जाते हैं, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि ट्रक वाला ड्राइवर उनकी कार को धक्का देना चाहता है। अब इस बात से जेनर काफी परेशान हो जाती है और डेरी से उसको साइड देने के लिए कहती है। यह देख डेरी पुरानी ट्रक को साइड दे देता है, लेकिन अभी भी पुराने ट्रक वाला ड्राइवर अजीब तरीके से ड्राइविंग कर रहा था। तब जेनर अपनी कार धीरे कर लेने के लिए कहती है, जिसके बाद ट्रक इनके आगे निकल जाते। जेनर और डेरी ये देख चकित हो जाते हैं कि नंबर प्लेट पर नंबर की जगह बीटिंग यू लिखा था। अब दोनों इस बात से हैरान होते हैं और इनको समझ नहीं आ रहा था कि उसने इनके साथ ऐसा क्यों किया। तभी जेनर को केनी और डार्ला के मौत के बारे में याद आता है और इस बात को याद कर जेनर डरने लगती है, क्योंकि उन दोनों की मौत इसी हाईवे पर हुई थी। ये सब सुनकर जेनर घबराने लगती है। फिर डेरी जेनर को शांत करता है। अब कुछ दूर जाने के बाद ही इनको वही पुरानी ट्रक नजर आती है। वे देखते हैं कि ड्राइवर ट्रक में से कोई चीज एक पाइप के अंदर फेंक रहा था, जो बिल्कुल डेड बॉडी के जैसे लग रही थी। अब इस बात से दोनों काफी डर जाते हैं, क्योंकि ट्रक ड्राइवर अब इनका पीछा करने लगा था। यह देखकर जेनर मदद के लिए कॉल करना चाहती है, पर फोन की बैटरी डिस्चार्ज हो गई थी। इसके बाद पुराना ट्रक उनके तरफ का काफी तेजी से आने लगता है। यह देखते ही दोनों की हालत खराब हो जाती है और इनके कार को टक्कर मारने लगता है। तभी इनकी कार सड़क से उतर जाती है। तभी वो ट्रक वहां से आगे चला जाता है। दोनों को कुछ हुआ तो नहीं था, लेकिन इनके कार की स्थिति काफी खराब हो गई थी। फिर डैरी कहता है कि हमने जो देखा वहां कोई जिंदा भी हो सकता है, लेकिन जेनर इन सब चीजों में नहीं पड़ना चाहती थी। तब डैरी कहता है, आखिर उसने हम पर हमला क्यों किया, इसलिए हमें पाइप के अंदर जाकर देखना चाहिए। पर जेनर वहां जाना तो नहीं चाहती थी, लेकिन आखिर में डैरी जेनर को मना लेता है। फिर दोनों ड्राइविंग करते हुए पाइप वाली जगह पर आ जाते हैं, जिसके पास में ही एक पुराना गिरजाघर था और यहाँ पर बहुत सारे पक्षी भी थे, जिसकी वजह से काफी दुर्गंध आ रही थी। लेकिन अंधेरे की वजह से इनको अंदर कुछ भी नजर नहीं आ रहा था, इसलिए डैरी जेनर को टॉर्च लाने भेजता है। तभी अचानक से अंदर से किसी की आवाज आती है। ये सुनकर डैरी भी आवाज लगाता है, लेकिन कोई जवाब नहीं मिलता है।
यह देख डेरी जेनर से अपना पैर पकड़ने के लिए कहता है और डेरी पाइप के अंदर झांकने लगता है, लेकिन तभी यहाँ बहुत से चूहे आ जाते हैं जिनकी वजह से डेरी नीचे गिर जाता है और ये देख जेनर परेशान हो जाती है। लेकिन गिरने पर डेरी को ज्यादा चोट नहीं आई। इसके बाद वह अपना जूता पहनने लगता है। तभी अचानक डेरी की नज़र प्लास्टिक से लपटी बॉडी पर पड़ती है। ये देख डेरी बॉडी को देखने के लिए बॉडी के नज़दीक आता है। तभी अचानक से बॉडी हिलने लगती है, लेकिन डेरी उस लड़के की स्थिति को देखकर काफी डर गया था। तभी लड़का अपने ऊपर कुछ इशारा करने लगता है। ये देख डेरी उस पर से पूरी प्लास्टिक हटाता है तो डेरी देखता है कि उसकी बॉडी पर बहुत ही खतरनाक तरीके से टाके लगाए गए थे। इसके बाद लड़का डेरी को कुछ बताना चाहता था, लेकिन वह इतना कमजोर था कि वो कुछ बोल नहीं पा रहा था और इसके बाद उसकी मृत्यु हो जाती है। वहीं ऊपर जेनर डेरी के लिए परेशान हो रही थी। तभी डेरी जेनर को यहाँ से जाकर किसी को मदद के लिए बुलाने के लिए कहता है। इसके बाद डेरी उस जगह को चेक करने लगता है जहाँ पर इसे और भी कई डेड बॉडीज दिखाई पड़ती हैं। इसके अलावा वहाँ एक अजीब सी पुरानी मशीन भी पड़ी हुई थी। तभी डेरी के जूते पर पानी की कुछ बूंदें गिरती है। ये देख डेरी ऊपर की तरफ देखता है तो काफी हैरान हो जाता है, क्योंकि यहाँ के पूरे छत और दीवार पर डेड बॉडी को चिपकाया गया था। डेरी को केनी और डार्ला की डेड बॉडी दिखाई देती है जिनको एक साथ ही स्टिच किया गया था। इधर जेनर को एक ट्रक आते हुए दिखाई पड़ती है। उसे लगता है कि वो किलर की ट्रक है, इसलिए वह भागना चाहती है, लेकिन कार स्टार्ट नहीं होती और वह ट्रक यहाँ से चली जाती है। तभी अचानक से डेरी यहाँ पर आ जाता है। इसकी वजह से जेनर काफी डर जाती है। डेरी भी काफी डरा हुआ लग रहा था और दोनों अपनी कार में वहां से निकल जाते हैं। इसके बाद जेनर को डेरी सब कुछ बताता है। फिर दोनों एक रेस्टोरेंट पर रुकते हैं, लेकिन तभी उस कातिल की ट्रक वापस जाते हुए नजर आती है, जिसे देखते ही दोनों काफी डर जाते हैं और जेनर वेटर से पुलिस के पास कॉल करने के लिए कहती है। इसके बाद जेनर डेरी से वहां के लोगों को बताने के लिए कहती है, लेकिन उस वक्त डेरी काफी ज्यादा डरा हुआ था। तभी उनके पास एक औरत का कॉल आता है। वो कह रही थी कि अभी मैंने तुम लोगों को बहुत सारे बिल्लियों के साथ देखा। इसके अलावा वो औरत मृत शवों के बारे में बात करने लगती है और कहती है कि मैं भी नहीं जानती कि वो कोई साइको है या कोई शैतान, लेकिन जब भी तुम लोगों को जीपर्स क्रीपर्स का गाना सुनाई दे तो वहां से भाग जाना, नहीं तो तुम दोनों के साथ जो होगा उसकी तुम लोग कल्पना भी नहीं कर सकते। ये सब डेरी को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। फिर शाम में पुलिस वहां आ जाती है।
डेरी पुलिस को सब कुछ बता देता है। पुलिस भी डेरी के बातों पर यकीन नहीं कर पा रहा था, क्योंकि डेरी ऐसे लोगों की डेड बॉडी के बारे में बात कर रहा था जिन लोगों की मृत्यु हुए 20 साल हो चुकी थी। तब डेरी कहता है, अगर आप लोगों को मेरी बातों पर यकीन नहीं है तो आप उस जगह पर चल कर देख लीजिए। इसके बाद डेरी और जेनर दोनों पुलिस ऑफिसर के साथ चर्च की तरफ जाने लगते हैं। सभी ऑफिसर को पता चलता है कि चर्च तो आग में जल गई है। अभी जेनर कार की रेडियो ऑन कर देती है। तभी रेडियो पर जीपर्स क्रीपर्स वाला सॉन्ग सुनाई देने लगा था। अभी पुलिस ऑफिसर की कार पर कोई चीज मिलती है। इसके बाद लेडी ऑफिसर चेक करने जाती है तो किलर उस लेडी अफसर को मार देता है। इसके अलावा वो दूसरे ऑफिसर की गर्दन काट देता है जो कि डेरी के कार पर गिरता है। ये देख डेरी और जेनर काफी डर जाते हैं और अपनी कार को यही रोक देते हैं, जबकि पुलिस कार की स्थिति काफी खराब हो गई थी, लेकिन दोनों को ही पता नहीं था कि क्या हुआ है। इसके बाद जेनर पुलिस को देखने जाती है। वहां जेनर को पुलिस ऑफिसर का कटा हुआ सिर नजर आता है। तभी उस कार का दरवाजा भी खुल जाता है। तभी किलर पुलिस के कार से बाहर निकलता है और कटे हुए सिर के साथ अजीब तरीके से व्यवहार करने लगता है। इसे देख दोनों समझ जाते हैं कि यह कोई इंसान नहीं है। तभी किलर कटे हुए सिर में से जुबान को खींचने लगता है। इसे देख दोनों बहुत ज्यादा डर जाते हैं और तुरंत वहां से भागना शुरू कर देते हैं। अब किलर डेड बॉडी को अपने ट्रक में रखने लगता है। तभी डेरी जेनर को कार को रोकने के लिए कहता है, जहां पास में ही उनको एक मकान नजर आती है। इसके बाद दोनों इस मकान के पास आते हैं क्योंकि यह हेल्प के लिए पुलिस के पास कॉल करना चाहते थे। तभी एक उम्रदराज औरत सामने आती है। वो पूछती है कि तुम क्या चाहते हो, तो जेनर फोन के बारे में पूछती है, लेकिन उस औरत के पास फोन नहीं था। हम देखते हैं उस औरत के पास में बहुत सारी बिल्लियां थी। तभी अचानक सभी बिल्लियां अजीब तरीके से व्यवहार करने लगते हैं, जिसके बाद डेरी समझ जाता है कि किलर यहीं पर है। तभी उन्हें किलर दिख जाता है। यह देख वो बूढ़ी औरत किलर पर गन पॉइंट कर देती है, लेकिन वो जैसे ही शूट करने जाती है किलर काफी स्पीड से अंदर चला जाता है। यह देख डेरी उस औरत को अंदर जाने से मना करता है, पर वह अपने बिल्लियों को बचाने अंदर चली जाती है। इसके बाद अंदर से गोली चलने की आवाज आती है। डेरी और जेनर अभी नहीं जानते थे कि अंदर क्या हुआ, जिसके बाद जेनर रिवर्स गियर का यूज करती है, लेकिन अब किलर ने उनका रास्ता रोक लिया था। ये देख डेरी जेनर को कार से किलर को हिट करने के लिए कहता है। इसके बाद जेनर कोशिश करती है, लेकिन किलर कूद करके आसानी से खुद को बचा लेता है। यह देख जेनर हैरान हो जाती है कि आखिर ये है क्या।
तभी किलर फिर से उन पर हमला करने आता है, लेकिन इस बार जेनर किलर को कार से धक्का दे देती है, जिसकी वजह से किलर जख्मी हो जाता है। तभी जेनर बिना मौका गंवाए किलर को कई बार कार से कुचल देती है। अचानक से इसके पंख भी बाहर आ जाते हैं, जिसे देख दोनों काफी हैरान हो जाते हैं और फिर से कुचलकर आगे निकल जाते हैं। कुछ समय के बाद यह दोनों पुलिस स्टेशन में आ जाते हैं, जहां जेनर अपनी मां से फोन के जरिए कांटेक्ट करती है। तभी डेरी एक लड़के की गुमशुदगी की रिपोर्ट देखता है और शायद वह वही लड़का था जिसे डेरी ने बेसमेंट में देखा था। तभी जेस नाम की एक औरत वहां आती है और वो डेरी और जेनर से बात करना चाहती थी, लेकिन जेनर बात करने में दिलचस्पी नहीं लेती है। तभी जेस बताती है कि मैंने भी अपनी सपने में सीलिंग और डेड बॉडी को देखा है, जिसके बाद डेरी समझ जाता है कि इसने ही रेस्टोरेंट में कॉल किया था। इसके बाद जेस बताती है कि वह किलर हर तेईस साल के बाद तेईस दिन के लिए बाहर आता है और केवल कुछ बॉडी पार्ट को ही खाता है, जिसके बाद उसकी बॉडी पार्ट बन जाते हैं। तभी स्टेशन के बाहर पुरानी ट्रक आती है और किलर अभी भी जिंदा था। इसके बाद किलर लाइट बंद कर देता है, पर एक पुलिस ऑफिसर कुछ लाइट को ऑन करता है। जेस को पता चल गया था कि किलर आ चुका है। तभी एक अफसर चेक करने जाता है, जहां किलर ने किसी कैदी पर अटैक कर दिया था और इसी वजह से किलर कर बहुत ही अजीब से डरावने रूप में बदल गया था। यह देख ऑफिसर किलर को शूट करने जाता है, लेकिन किलर अब इसको भी मार देता है। तभी अचानक से वहां बहुत से पुलिस वाले आ जाते हैं। जेस डेरी और जेनर के साथ यहां से भागने का प्लान बनाती है, क्योंकि किलर ने इसके पहले भी दूसरे स्टेशन पर अटैक किया था। इसके बाद एक ऑफिसर चेक करने के लिए आगे जाता है, लेकिन यहाँ पर कुछ भी नजर नहीं आता और तभी अचानक से किलर उस ऑफिसर को मार देता है और वहां से भाग जाता है। यह देखकर बाकी पुलिस ऑफिसर फायरिंग करते हैं, लेकिन किलर को कुछ भी नहीं होता। इसी बीच डेरी और जेनर यहाँ से निकलना चाहते थे, लेकिन पीछे से कोई भी रास्ता नहीं था। तभी डेरी और जेनर आपस में बहस हो जाती है और डेरी और जेनर को पता चलता है कि जेस को सब कुछ पता है कि किलर को किसको और क्या चाहता है। तभी किलर यहाँ पर आ जाता है। इसके बाद जेस दोनों को भागने के लिए कहती है। तभी किलर जेस को पकड़ लेता है, लेकिन किलर जेस को कुछ भी नहीं करता। और इधर डेरी और जेनर एक रूम के अंदर आ गए थे, जहां जेनर को एक शीशा नजर आता है और किलर उसी शीशे के पीछे छिपा था और वो डेरी को देखकर उस पर हमला कर देता है। इसके बाद वो डेरी और जेनर को एक साथ पकड़ लेता है और जेनर को सूंघने के बाद जेनर को नीचे फेंक देता है, क्योंकि उसने डेरी को अपना अगला चारा बनाया था। तभी पुलिस किलर को चारों तरफ से घेर लेती है, जिसके बाद किलर अजीब तरीके से प्रतिक्रिया करता है। यह देख जेनर किलर के सामने आ जाती है और किलर से डेरी को छोड़ देने के लिए कहती है, लेकिन इसके बावजूद भी किलर डेरी को अपने साथ लेकर चला जाता है और पुलिस कुछ भी नहीं कर पाती।
इसके बाद जेनर काफी दुखी हो जाती है। अब अगले दिन जेनर के परिवार वाले जेनर को लेने आ गए थे और जेस डेरी को नहीं बचा पाई थी। इस बात का जेस को काफी अफसोस था। अगले सीन में वही पुरानी फैक्ट्री को देखते हैं। वहां से डेरी के चिल्लाने की आवाज आ रही थी। इसके बाद हम देखते हैं कि किलर ने डेरी को मारकर उसकी दोनों आंखें निकाल ली है और इसी दर्दनाक सीन के साथ फिल्म समाप्त हो जाती है।
और भी नई फिल्मों की एक्सप्लेन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल हिंदी Movie Explainer को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।